हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में कंप्यूटर के MCQ देखने वाले हैं। ukpsc के जितने भी आगामी एग्जाम हैं उनमें कंप्यूटर से क्वेश्चन जरूर आएंगे, इसलिए वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में डाटा भेजना खाली स्थान कहलाता है। इसका आंसर है यूनिट। खाली स्थान यूनिट का प्रयोग कंप्यूटर को निर्देश प्रदान करने के लिए किया जाता है। इसका आंसर है इनपुट। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर सिस्टम के कार्य करने के लिए सर्वाधिक जरूरी अवयव है? इसका आंसर है इनपुट यूनिट। निम्न में से इनपुट, आउटपुट तथा प्रोसेसिंग डिवाइस साथ मिलकर क्या निरूपित करते हैं? इसका आंसर है कंप्यूटर सिस्टम। किसी कंप्यूटर के सीपीयू के भाग हैं। इसका आंसर है option C control unit, arithmetic logic unit और प्राइमरी स्टोरेज। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन बी सीपीयू द्वारा। निम्न में से सीपीयू का कौन सा कार्य है? इसका आंसर है प्रोसेसिंग करना। खाली स्थान जिसे कंप्यूटर का ब्रेन भी कहते हैं डाटा प्रोसेसिंग करता है। इसका आंसर है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। कंप्यूटर की कौन सी यूनिट मेमोरी तथा अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट के मध्य संचार में सहायता करती है? इसका आंसर है option number D CPU. Processor में एक कंट्रोल यूनिट और एक खाली स्थान शामिल होती है। इसका आंसर है option C arithmetic logic unit. ALU के मुख्य फंक्शन क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन ए अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेटर्स को प्रदर्शित करना। कंप्यूटर का कौन सा भाग कैलकुलेटिंग एवं कंपेयरिंग के लिए प्रयोग होता है? इसका आंसर है एएलयू। कौन सी यूनिट इंटीजर बाइनरी संख्याओं पर अर्थमेटिक तथा बिट वाइज ऑपरेशन को करती है? इसका आंसर है एएलयू। निम्न में से कौन सीपीयू को डाटा उपयोग करने के लिए सबसे तीव्र मार्ग प्रदान करता है? इसका आंसर है रजिस्टर। सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है क्या कहलाता है? इसका आंसर है कंट्रोल यूनिट। निम्न में से कौन सा कंट्रोल यूनिट का एक कार्य नहीं है? इसका आंसर है निर्देशों की व्याख्या करना।
निम्नलिखित में से क्या एक कंप्यूटर सिस्टम में एक महत्वपूर्ण सर्किटरी है जो प्रोसेसर के का निर्देशन करता है? इसका आंसर है कंट्रोल यूनिट। खाली स्थान डाटा और निर्देशों को संग्रहित करती है। इसका आंसर है option B memory unit. System unit के मेन सर्किट बोर्ड को क्या कहते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी मदरबोर्ड। खाली स्थान डिवाइस का प्रयोग उपयोगकर्ता द्वारा कंप्यूटर को निर्देश प्रदान करने के लिए किया जाता है। इसका आंसर है option D input. Computer system में खाली स्थान के माध्यम से टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डाटा एंटर किया जाता है। इसका आंसर है कीबोर्ड। आमतौर पर उपलब्ध अधिकांश कंप्यूटर्स लैपटॉपों का कीबोर्ड खाली स्थान के नाम से लोकप्रिय है। इसका आंसर है ऑप्शन ए। क्वर्टी की कीबोर्ड में कुल कितनी कुंजियाँ होती हैं? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 104 कुंजियाँ। कंप्यूटर का माउस किस प्रकार की डिवाइस है? इसका आंसर है इनपुट। माउस का आविष्कार किसने किया था? इसका आंसर है डगलस एंजलबर्ट ने। टेक्स्ट में आपकी पोजीशन दर्शाने वाले ब्लिंकिंग पॉइंट को खाली स्थान कहते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन बी कर्सर। इनमें से कौन सी पॉइंटिंग और ड्रॉप डिवाइस है? इसका आंसर है ऑप्शन ए माउस। जॉयस्टिक का प्राथमिक तौर पर प्रयोग खाली स्थान के लिए होता है। इसका आंसर है option number B computer gaming. PDA नामक हैंड हेल्ड कंप्यूटर का अर्थ है। इसका आंसर है option C personal digital assistant. निम्नलिखित में से कौन सी पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? इसका आंसर है ऑप्शन सी बारकोड रीडर। अधिकांश प्रोडक्ट पर बने प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? इसका आंसर है बारकोड। एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो पेपर मीडिया पर पेंसिल के अंकों की व्याख्या करता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए ओ एम आर। किस इनपुट डिवाइस की सहायता से किसी वस्तुनिष्ठ प्रकार की प्रयोगात्मक परीक्षा की उत्तर पुस्तिका की जांच की जाती है? इसका आंसर है ऑप्शन ए ओ एम आर।
ओसीआर प्रकाश स्रोत की सहायता से करेक्टर की खाली स्थान को पहचानता है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी शेप को। एम आई सी आर में सी निम्न में से किसके लिए उपयुक्त है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी करेक्टर। बैंकों में चेकों को पढ़ने के लिए निम्न में से कौन सी विधि का प्रयोग होता है? इसका आंसर है option C M I C R. निम्नलिखित में से किस समूह में केवल इनपुट डिवाइस है? इसका आंसर है ऑप्शन डी माउस, कीबोर्ड और स्कैनर। खाली स्थान का प्रयोग हाथ से लिखे कंटेंट या प्रिंटेड कंटेंट को पढ़कर डिजिटल इमेज बनाने में किया जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन सी स्कैनर। यह इमेज ड्राइंग या फोटो को कैप्चर करने का एक माध्यम है जिससे उसे कंप्यूटर पर स्टोर किया जा सके। इसका आंसर है ऑप्शन सी स्कैनर। आवाज़ को डिजिटल रूप में परिवर्तित करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है option B microphone. Video conferencing में कौन सी इनपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है option A webcam. Output device का प्रयोग कर सकते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन ए डाटा देखने या प्रिंट में। कंप्यूटर मॉनिटर किस प्रकार की डिवाइस है? इसका आंसर है ऑप्शन डी आउटपुट। मॉनिटर की रिफ्रेश रेट खाली स्थान में मापी जाती है। इसका आंसर है option A hertz. Computer screen में एक इमेज की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? इसका आंसर है ऑप्शन बी पिक्सल। इसमें कंप्यूटर का कौन सा अनिवार्य भाग नहीं है? इसका आंसर है ऑप्शन बी स्कैनर। स्थायी आउटपुट प्राप्त करने हेतु खाली स्थान का सर्वाधिक उपयोग होता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए प्रिंटर। डीपीआई दर्शाता है। इसका आंसर है डॉट प्रति इंच को। निम्नलिखित में से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस है? इसका आंसर है ऑप्शन डी प्लॉटर। किसी सूचना को एक कंप्यूटर से पेपर पर इमेज के रूप में परिवर्तित करने के लिए किस आउटपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन डी प्लॉटर। स्पीकर को सीपीयू से जोड़ने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग करते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन सी साउंड कार्ड। निम्नलिखित में अस्थायी आउटपुट कौन सा है? इसका आंसर है option A projector. Internal memory की प्रमुख विशेषता है। इसका आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। सीमित क्षमता, फास्ट एक्सेस तथा हाई कॉस्ट अस्थायी स्टोरेज।
जब प्रोसेसर सीपीयू का प्रयोग करता है तब डाटा और प्रोग्राम कहाँ रखे जाते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन ए मेन मेमोरी में। कंप्यूटर की मेन मेमोरी का भाग कौन सा है? इसका आंसर है ऑप्शन डी बी और सी दोनों, रैम और रोम। कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी को खाली स्थान भी कहा जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन डी ये सभी, प्राथमिक प्राइमरी स्टोरेज, प्राइमरी मेमोरी, आंतरिक मेमोरी। रैम निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? इसका आंसर है ऑप्शन डी वोलेटाइल मेमोरी का। रैम में स्टोर की गई सूचना वोलेटाइल मानी जाती है, जिसका अर्थ है कि वह, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी स्थायी रूप से नहीं, केवल अस्थायी रूप से स्टोर है। रैम के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इसका आंसर है option A RAM hard disk storage के समान होती है। प्राइमरी मेमोरी यूनिट किसका एक हिस्सा है? इसका आंसर है ऑप्शन डी सीपीयू का। यदि प्रयोक्ता को सीपीयू में तत्काल उपलब्ध सूचना की जरूरत हो तो यह खाली स्थान स्टोर की जानी चाहिए। इसका आंसर है ऑप्शन बी रैम में। कौन सी मेमोरी टेम्परेरी मेमोरी की तरह प्रयोग की जाती है? इसका आंसर है ऑप्शन बी वोलेटाइल मेमोरी। बिजली बंद कर दिए जाने के बाद जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है उसे खाली स्थान कहते हैं। इसका आंसर है option B non volatile memory. Read only memory ROM की कौन सी विशेषता उसे उपयोगी बनाती है? इसका आंसर है ऑप्शन बी रोम में डाटा को खतरा नहीं होता, बिजली न होने पर भी वह उसमें रहता है। रोम रीड ओनली मेमोरी में डाटा, इसका आंसर है ऑप्शन डी ए और बी दोनों, सिर्फ पढ़ा जाता है और नॉन वोलेटाइल होता है। जब आप पहले कंप्यूटर को ऑन करते हैं तब सीपीयू में संग्रहित निर्देशों को प्रयोग में लाने के लिए पहले से तैयार होता है। इसका आंसर है ऑप्शन सी रोम। जब बिजली बंद हो जाती है तो निम्न में मेमोरी के कंटेंट गुम नष्ट नहीं होंगे। इसका आंसर है ऑप्शन डी ये सभी, रोम, ई ई पी रोम और ई पी रोम।
कैसे मेमोरी खाली स्थान के मध्य स्थित होती है? इसका आंसर है सीपीयू और रैम। एक छोटे आकार की वोलेटाइल मेमोरी है जो प्रोसेसर के लिए उच्च गति का डाटा एक्सेस करती है। इसका आंसर है ऑप्शन बी कैसे। प्राइमरी मेमोरी की तुलना में सेकेंडरी मेमोरी की गति होती है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए धीमी। सेव करके कंप्यूटर बंद करने पर आपका डाटा यथावत होगा। इसका आंसर है option C secondary storage device में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सेकेंडरी मेमोरी के बारे में सत्य है? इसका आंसर है ऑप्शन ए, इसे सतत विद्युत की आवश्यकता नहीं होती। हार्ड डिस्क ड्राइव को खाली स्थान स्टोरेज माना जाता है। इसका आंसर है option B non volatile. Computer किससे सीधे संपर्क करता है? इसका आंसर है ऑप्शन ए हार्ड ड्राइव से। हार्ड ड्राइव को स्टोर करने के लिए खाली स्थान उपयोग किया जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन सी स्थायी डाटा को। डिस्क के उस कंटेंट को क्या कहते हैं जिसे प्रयोक्ता बदल या मिटा नहीं सकता है? इसका आंसर है ऑप्शन सी केवल रीड। स्टोरेज मीडिया जैसे सीडी की सूचनाएं खालिस्तान के प्रयोग से लिखी जाती हैं और पढ़ी जाती हैं। इसका आंसर है ऑप्शन ए रेड लाइट के लेजर। सीडी आर डब्ल्यू का पूरा रूप है। इसका आंसर है option D compact disc rewritable. DVD का खाली स्थान उदाहरण है। इसका आंसर है option B optical disc. Blu-ray disc का प्रयोग किसमें किया जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन ए प्ले स्टेशन थ्री में। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।